हां जी दोस्तों तुवाटे दसमी ओपन ते बार्मी जमात वाले विद्यार्थियां दे लई रीचेकिंग ते रीवालुशन दे फारम अपलोड हो चुके ने बैपसाइड ते तुसी अपना ओनलाइन फारम पर सक देऊं ठीक है सारी इन्फोर्मेशन दोस्तों इस वीडियो दे विच दोएंगा मैं तो अनूं की फीस किन्ने या किन्ने तरीक तक तुसी फारम पर सक देऊं ते फारम किस तरह पर ना ओचेक है जी री चेकिंग ते री वैलूशन दे फारम अप्लोड हो चुके ने ओनलाइन अप्लाई कर सकते हूँ ता दोस्तो देखो मैं तो अनू कई विद्यार्थी अनू confusion आ री चेकिंग ते री वैलूशन दे विचे हुंदा किया ठीके जी ता दोस्तो देखो री चेकिंग ते री वैलूशन दे फारम इसलही पर जान देने की तो अनू लगधा की मेरे मार्क्स काटाईने पर मेरे मैं पेपर बहुत बदिया करके आए सीगा ते मेरे मार्क्स काटाईने मैं अपने नंबर बद बोढ़ना चानना आवा ठीक है जी दुबारा तो चेक किता जावे मेरा पेपर तो दोस्तो तो एहें जडे विद्यारती ने ठीक है री चेकिंग जा फिर री वैलूशन पर दिया पा वे तुसी किसे सब्जेक्ट दे वीच फेल भी हो रुपे ते एदी फीच 700 रुपे क्योंगा दोस्तों ए भी मैं तो अनूं दस नूंगा ठीक है जी किसे कॉस्चन ता तो आड़े नंबर टोटल देविचे एड़ोन तो रह गया ता एहे देख्या जाओगा चेक किता जाओगा नवे एग्जामीनर तो पर रीचेकिंग देविचे इस तरह नहीं हुँदा ओधे विचे तो आड़े नंबर दुबारा तो काउंट किते जान दिया टोटल ठीक है जी कि अगर कोई नंबर मिसिंग रह गया ता उनूं एड़ कर देने ठीक है एहे करके एन पंजाब स्कूल सिख्या बोड दसमी ते बार्मी श्रेणी जो की अक्तूबर दुजार विचे प्रिख्या होया सीगा ओना दा नतीजा कोशित हो चुकिया बा ठीक है इस प्रिख्या जेड़े भी समंदर जेड़े विद्यार्थी ने ठीक है जी बदु विशा ते इंप्र जाकिन जा रिवेलुशन करवानी चौन दे हन ओना लई ओनलाइन फारम परन अते फीज परन दे जड़ा समाबा ओ सतारा दिसंबर तो लेके एकत्ती दिसंबर तक हैगा बा ठीक है जी यानि कि लास्ट डेट है गिया एकत्ती दिसंबर ते आज किन्निया आज है गिया अठ 18 दिसंबर ठीक है जी 17 दिसंबर नूँ आए ने पर आज 18 दिसंबर तो लेके तुसी 31 दिसंबर दे अंदर अंदर तुसी फारम परना बा ते दोस्तों देखो एहे एक होर जरूरी गल इस तो इलाबा दोस्तों देखो आजडी तो अनुमें लाइन दसूंगा ना एहे गल तुसी पूरा तयान रखना बा यहे बहुत ही इंपोर्टेंट गाला ठीक है जी प्रिख्यार्थी आनलाइन फारम फीस परन उपरन्त इस दा प्रिंट अपने कोल रखन हाड कापी दफ्तर विखे जमा करवान दी जिरूरत नहीं हैगी ता दोस्तों एहे दो लाइना देव पेमंट भी कर दिनने उस तो बाद एक एप्लिकेशन फारम निकल दावा ठीक है जी एक हाड कापी निकल दिया उस दा जदो तुसी प्रिंट आउट का डालोंगे दोस्तों उसनों किते वी केड़े वी दफतर दे विच ठीक है जी पंजाब स्कूल एजूकेशन बोड वाल जमा करवाने हुन दिसी कि जिनू आप जिला खितरी दफतर केने या पंजाब बोड वाले आथा हर एक जिले दे विच खुंदा भा ठीक है जी तो दोस्तों उत्थे जाके ओहो जमा करवाने हुन दिसी कि पर दोस्तों कोबिड करके एहे हुन हाड कापी जड़ी निकलूग टे चलाननों तुसी प्रिंटाउट कड़ वाके बैंक दे वीच जान दे सीगे ऴैक देवाले आनों दे सीगे बैंक वाले हो C orang आसेप्ट करके तुसी फील दे देद दे शीए के तre पर दोस्तों कोबिड करके एह नने फीस दा भी सिस्टमा जेडा ओनलाईन वोर्ड कर दि तो दोस्तो इह दो गल्ला बहुत बड़ी है गल्ला थीका जी तो दोस्तो जिते गाला फारम तुझी खुदी पारना भाए, ठीके पी। पहर्म परन तो पहला तुसी कुछ important गला दा ते आण रखना भा, ते फिर ही तुसी फार्म परना भा, ता दोस्तो सब्तो पहला आपर रीचाकिंग फार्म पर अनुसार, छिक थे फार्म पर शकतप दे, ते इस वपरन ते फीस भी जमाघ करवा सकतते, आनलाइन माध्यम दे प्रिंट आउट निकलेगा ठीक है उसनों तुसी अपने कोल रखना बार ठीक है किसे भी दफ्तर देविच जमान नहीं करवाना हेगा ठीक है जो कि मैं तो पहला ही दस चुक्या आँबा फारम परंतो बाद उस दा प्रिंट आउट अप्लिकेशन फारम निकलेगा अपने कोल अपने कोल रख्यों किते जमान ना करवाए दूसरा प्रिंट दोस्तो एना नहीं लिख्या कि निर्दारी तो किती जड़ी रीचेकिंग दी फीस आ ठीक है उस तो इलाबा ठीक है काट फीस नहीं लगेगी ठीक है जिमें तुसी कौनगे कि मैं 200 देवा 200 नहीं दोस्तो 300 ही ठीक है ते अगर तुसी फिर काट फीस देने होता तो अड़ा फिर हो अधूरे फार्मा देविच गिनया जाएगा ते ओधी कारवाई नहीं किती जावेगी ठीक है जी फाराबनू बिना किसे अगेती सूचना तो राद किता कर दिता जावेगा ते रीचेकिंग दी दोस्त रुपे तेन सब जागर दीकी नहीं बनी 900 रुपे ठीक है जी गलता ते आन रखे हो कई कई विद्यार थे नहीं कंफ्यूजन हो जानती है ते उस्तो बाद दोस्तों जे गल करिए चोथे पॉन देविच एना ने दसे की जड़ी फीसी बारे दसे होया ठीक है जी ते एदे जड़ी अन्शर शीर सी की ओनुमें देखना चाहना कि टीचर ने मेंनु किस हिसाब नड़ मांगस देते ने तो अगर तुस्तों अगर तुसी अपनी उत्तर पत्री देखना चाने जोगा एथे अड्रस दे विच शायद नहीं आंदा तो अनुपन्जाब बूड बीच जा प्रसेसिंग दी फीसा ठीक है जी ओ दो रुपे प्रती पेजा अगर बी पेज ने ते चाली रुपे लगण के अगर दस पेज आता बी रुपे लगण के ठीक है जी ते उस्तों बात दोस्तों जे गल करिये ता पंजबे पॉन्ड दी चेना नहीं लिख्या कि रिजा किंग दारित मित्यां सेड्यूल अनुसार ही अपलाई करना पवेगा अपलाई दोस्तों किमे करना दुसी यह दे लई जो तो दुस्तों यहां रीचेकिंग जा रिवेलेशन दे फारम पार देऊ ना ता उथे एक ऑप्शेन आ जैंदा कि तुसी इस दी जड़ी उत्तरपत्री य ओधली भी एक नमा लिंक आऊगा ठीके जी ओधली तुसी अपना रिजल्ट चाकाउट कर साकते हो जेकर नतिज्य वीच कुछ भी बदलाब आंदा है ता इसे सबंदी जड़ी अगली कारवाई या ओहो बोर्दी प्रिख्या शाख्या बलो ही करवाई जावेगी आते प्र प्रिख्यार्थी नू समद्दत प्रिख्या शाखा नल संपर्ख कर दे होए अपना पूराना नतिज्या काड़ा जिमें कि तुसी उन जड़ा तो अनुस सटिफिकेट मिले होना पामे तुसी पास हो पामे तुसी फेलो ठीक है ओहो जमा करवा के तुसी अगर तुआ ड़े तुसी फिर अपना नतिज्या दे सकते हो यहने 17 दिसंबर तक ते दोस्तों जे नीचे आपा गल करिए ता इथे एक एपलिकेशन दिती होई या ठीक है यह दे विच दोस्तो तो आड़ा है एपलिकेशन हैगा उत्तर पत्री जड़ी तो आड़ी अंशर शीटा उसनों प्र पार में शिरेणी उतर पत्रियां या उतर पत्रियां दियां जड़ी रीचेकिंग दे लई भिने पत्र ठीक है जी आहां फारम अहां एप्लिकेशन पारम पारके तो अनुग बोर्ड दे विज़े जमा करवाना हुगा जे तुस्सी उतर पत्री प्रापत करना चाने हूँ ठी प्रापत करना चाने हूँ अपने अंशर शीट दी फोटो कापी नूँ एह तो अडिकोल आडिकाल आप्शन दे विचा एह तो आडिकोल अप्षन दे विचा करो या ना करो अगर करों के ता time फीस लगोगी अगर नहीं करों के ता कोई चेकर नी तो अड़ाय रिजल्ट था फिर भी आउगई याउगए ठीक है अगर करोंगे फेर भी रिजल्ट आउगए नहीं करूंगे फिर भी रिजल्ट आउगा एह तो आड़े कोल ऑप्शन दे विचा है कंपल्सरी नहीं आएगा कि तो हनु अन्सर शिट लाइनी ही पहुँ एह तो आड़े कोल ऑप्शन दे विचा तो आड़ी वेशा ठीक है जी ठीक है जी ते दोस्तो इस तो हेठा जेगा पागल करिये तो फिर इस तो बाद है गा तो आड़े रिवेलुशन दे लई हदा एता तो दोस्तो पहला पॉइंट एदे विच एही आ कि दोस्तो लेखती पेपरां दी जीड़ी रिवेलुशन होवेगी जीड़े प्रैक्टिकल पेपरा ओधी रिवेलुशन नहीं दोस्तो एदे विच आजड़ा दूसरा पॉइंट आ जो कि मैं तो लुझा रिचेकिंग वारे दास्तित्ता बाउपर ओही या सेम ते तीसरे पॉण दे विच भी उसे तरह हैगा सेम बस एदे विच रिवेलुशन दी फीड़ी 700 पे है ठीक है जी ते बाक्की उत्तर पत्र जी तोड़ी प्रापत करनी है ठीक है अंशर शीट एदी 300 पे फीसा जी मैं की रिचेकिंग दे विच भी सिखी ते दोस्तो जे गल कर ये चोथे पॉण जी ये दे विच हैगा दोस्तो रिवेलुशन दे विच उत्तर पत्रियां दे जड़े नतिजे विच अगर कोई भी ब अंतिम नतिजा होगा ठीक है जी ते दोस्तो पंजमें पॉण दे विच लिख्या है कि जे कर तो आठे नमबर 10 परसेंट तो बद अंका दे विच तब दिली आउंदी है तक केस अगर कट दे भी होई चाह बद दे भी होई ठीक है जी ता दोस्तो फिर ओहों तीजे प्रिख आठीक है जी ता ओनु अगर नमबर बद गए ठीक है जी अगर तो 10 परसेंट तो नमबर बद दे हुई ता फिर अगले प्रिख्या कर जड़े विच लिख्या जावेगा ते दोस्तो पंजमें पॉण दे विच लिख्या हो या कि जे कर तो आठे जडे ते दोस्तो पंजमें पॉण दे विच लिख्या हो या कि जे कर रिवेलुशन दे दोरान 10 परसेंट तो तो आठे जडे नमबर ने ओहो अंका दे विच अब तब्दिली हों दिया ते दोस्तो पंजमें पॉण दे विच लिख्या हो या कि जे कर रिवेलुशन दे दोरान 10 परसेंट तो बद अंका दे विच तब्दिली हों दिया या बद दे हों या कट दे हों तक केस तीजे प्रिख्यक कोल पे जा जावेगा ठीके जी आते दूसरे ते तीसरे प्रिख्यक वल्लो दिते गए अंका दी ओसत अनुसार ही नतिजा ठीके जी उससी तरह अलान कर दिता जावेगा यानि कि पहला था एक्जामीनर ओही या पहला प्रिख्यक ओही या जो की तो आड़ा हजे नतिजा आया ते दूसरा ओहुआ कि जेड़ा हजे तो आड़ा चेक कर रहेगा अगर 10% तो तो आड़े अगर अपने नंबर बदे ता ठीके जी फिर उसनों तीसरे प्रिख्यक कोल इए पॉंट देवे चेही लिख्या ओया थीगा जी उस्तो बाद 6 में पॉंट दी गल करी ये था दोस्तो सेम गाला जो की असी उपर 10 है तो आड़ा पाड़ सकते हूं ते उस्तो बाद दोस्तो आड़ेटा देती है याने ठीके ये थे सेम रहे जोस्तो रीचाइक इंग ल कैफे दे विच जान दी लोड नहीं है गी उन्हाने 100-200 रुपे तो आडे तो ले ले लेना रीचेकिंग ते रीवलेशन दे फारम पर अनबारे ता दोस्तो तुसी अपने मुवाइल फोन तो भी पार सक दे हो सब तो पहला अपना गूगल खोल ले हो ठीक है देता हो है ना एदे हठा तुसी अउन्लाइन फारम ते क्लिक करना भाँ ठीके जी इस्ते जो दोसी क्लिक कीता ठीके जीता तो आडे सामने कुछ फारम ओपन हो जानगे ते इससे तरह दोस्तो उपर आपनों देखो रीचेकिंग ते रीवेलुशन दे फारम देते हो है ने दसमी बार मी दे तुसी इस उपर क्लिक कर देना भाँ जो दो तुसी इस ते क्लिक कीता दोस्तो ता तो आडे सामने एक नमा पेज उपन हो जाएगा रीचेकिंग ते रीवेलुशन देख कई बाड़ी अगर उपन नहीं हो दधांता रीफ्रेश करशागँ पेज नूँ धी ते दोस्तो ओपन हो गया ते दोस्तो जो तो तुसी आँगे ता दोस्तो तुसी फारम पर ना खिलिक है यह र gob सिय पर हाँ तो कह सी आप ऐते करना एंक जब आ थे करना आ एथे कर लो अगर तो कोई इनक्वाइरी करनी या था तुस्विसे नबराते कर साकते हो भादे थे करनी धी नफ़यर करनी गजा थे अगर और कई वरी फोन नहीं चाकते ता यह अलग अलग नंबर देते होए ने ओके दोस्तो ते होन दोस्तो मैं तो हुन उदाजना की तुसी फारम के में पर नावा एथे तुसी निउजर क्लिक हेर टू रिजिस्टर ते क्लिक कर देना वा जदो दूसी इस टे क्लिक किता ता दोस्तो यह थे रीचकिंग दिया हाँ अधा इठीके जिए ठरी ठे ते रीवेलिशन दे आता इस न हे रैड़ सुर दोस्तो क्योंकि दूसी पहला ही पढ़ चुके पहला पढ़ लेऊ दोस्तो फिरी करेऊ ठीक है तो ये ओक जंदो दोस्तो पहले जी टिक होगा तो उसी supports देक किलिक केनावा जदो दोस्तो दोस्तो तुसी देक किलिक किता ता देख सकते हो दोस्तो we checking टे newly distribution senior secondary matriculationे examination अक्टूबर 2020 ता यह दे विचे दोस्तों शैसयन तोड़ा पहले है तोड़े डिलाग्त रहेगए और प्पन कुलक करना थे कनिकिक में तो खाल़ों कोहलuçãoा है अगरेइड करने हैं टोद़े- zipline गीच सिख्ञी कम्ले फिरcusi पैपने शैट अगर डaltet Dé दोस्तो च非ले करें दोस्तो आखर दोस्तो अपना रोल नम्बर पर देना वाइठ इमेल अईड़ी दोस्तो फक्का पर Мवाय एहे तेन चीज़्या पर नतों दोस्तों जुरूरी हो मैट ते उस्तों भात दोस्तों फिर धल्ले होना दूसरी औना ठ्लिक कर दे ना जधो दोस्तों अपना रफ्रेंस अंबर आजाएगा तो आड़ा ते जो एक तुसी रोल लॉम्बर तो आड़ा ते ओहो दो चिजा तुसी एत्थे फिल करने या ने इहें फिल करके फिर दोस्तो तुसी इसनों कि करना वाँ सब्मीड कर देना था इसाए तो यह यह जड़ा फाररमा मैं पिछली बर किसे विद्यार्थी था पर ऐसी गा ते मेरेकोल प्यासी गा ठीक है इस वर मैंनों कोई विद्यार्थी नहीं मिल आता मैं दोस्तो टो हो पिछली बर दा ही दिखा रहां पर tension नालो दोस्तो इस तरह था same page इसे तरह दो दोस्तो show होगा यह दि tension आले हो ठीक है जी तो आड़े सामने दोस्तो reference number आ जाएगा ठीक है जी जिमें कि एते लिख्या होगा reference number यह मैं blur किते हो एसारे ठीक है जी ते class row number इते आ जुगा तो आड़ा लिख्या session candidate name father name ठीक है जी तो हेठा दोस्तो जी गल करिए ता फिर तो आज आओगा कि subject select करो कि तुसी किन्या देविच करना चाने हो तुसी एक देविच करोंगे दो देविच करोंगे तैन देविच करोंगे ए तो आड़ी वेशा तुह नूँ जिमें लोट लगे ठीक है जी जिमें तो आँनू कराना चाने हो की जुड़ाना चाने हो ठीक है जी ता अगर तुसी revolution कराना चाने हो तुसी ऑपना हा आगlor चैक दीकिक दोब жд करवा के अपनी अंशर्शीट प्रापत करना चाने हो ऐदी फोटो कापी चाने हो की मेनूँ प्रापत हो यह ते मैं अपनी अंशर्शीट देखा ता फिर जित्ते दोस्तों आहा लिख्या है कि fee to get copy of answer sheet एथे समने टिकल गया है न अगर चौने हो ता टिकला के add कर दे हो अगर नहीं चौन दे कि मेनू नहीं चाहिए दी ता एथे tick ना लायो ठीक है एक बारी गल दियान तो सुन लो दोस्तो जे तुसी चौने हो की हावे मेनू उत्तर का पी भी चाहिए दी या ता टिकला के add कर दे हो अगर नहीं चाहिए दी या ता उनू टिकल ना लायो ठीक है जी तेनसोर पे लगूगी अगर तुसी टिकला दीती ठीक है पात दोस्तो फिर इस सारा कुछ फिल हो जान तो बात दोस्तो तो आटे तो फेठा ही एक होर page show हेगा इस type दा ठीके जी ते इस तो बाद दोस्तो फिर तो आटा यह थे ना अपना serial number आज़ूगा किने subject ने ठीके जी ते subject आदे नाम आजणगे ते marks आजणगे ते री checking आ या revolution आ ठीके जी इस तरह था कुछ आजएगा तो आटे समने ठीक है जी final submit ते click करने तो पहले एक वारी सारा कुछ देख ले ओपना ठीक है ते final submit तो बात दोस्तो फिर कुछ भी ठीक नहीं होगा correction नहीं होगी ठीक है जी जदो तो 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 फिर तो आटे सामने तो अटे आओगा दोस्तो की अपनी फीज जमा करो ठीक है जी पर सीट टू पे ऑनलाइन इस तरह दा कुछ लिखे आऊगा तुसी उस्ते क्लिक करोंगे ता तो आड़े सामने कुछ इस टाइप दा पेज ओपन हो जाएगा ठीक है ता इते फिर दोस्तो तुसी पर सीट टू पे टे कलिक करना वा एते तो आड़े ते एकसपारी इयर परके ठीक है जी ते सीबीबी परके जड़ा भी हैगा तो आड़ा ते बैंक केड़ा तो आड़ा हो ठीक है जी अहां सारा कुछ परके दूसी अपना पे नावते कलिक कर देना वा ठीक है जी ते रीफ्रेश ना करे हो पेज पे नावते कलिक करना तो बा इसलिए त्यान रखे हो दोस्तो जोदो तुसी इस दी पेमेंट करोंगे ठीक है फिर सक्रीन शॉट पका ले ले हो तेन चार सक्रीन शॉट लेके रख ले हो बदी अनल ठीक है जी क्यूंकि जोदो आप इनू बैक कर देने था इहीं गाये बोजन था फिर तुसी इसनू डाउ फिस रेसिप्ट ते अपना एप्लिकशन फारम प्रिंट आउट आओड कड़ा के अपने फीच अपने रख ले ले घृक है जी तै जो हो आपना हत्वानाल जमा नहीं करना जिम्एक तुसी देख रहे हो जिड़ा इहीं फारं में आता हूँ उस वक्त दिखा ऐसी का एहीं फारं दोस्तो हजे डाउनलोड हो जूगा अटो जिनरेटर ठीके जी तरथ तुसी खुद हत्वानाल फिल नहीं करना जिड़ा की अप्लिकेशन फारम प्रिंट अप्लिकेशन फारम ते कलिकर करके जो हजे आखरी दे विच निकलूगा ठीक है जी एही तुसी लजा के पंजाब और दे विचे जमा करवाना आबा ठीक है अगर तुसी फोटो कॉपी चानने हो अपने अंशर शीट दी ता अगर नहीं चौन ता अपने कोल रखो कोई लोड नहीं है गी तो जड़ी फीस रेसिप्टा ओ भी ठीक है जी अगर अंशर शीट पाल देऊं कि हावी मैंनू अंशर शीट भी चाहिए दिया 300 पे फीस देके ठीक है ता तुसी अहाँ अपना जबा करवा के तुसी अपना अंशर शीट अपने करो बाके इंस्टाग्राम दा लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स दे भी चाहेगा तुसी मेनू उत्थे भी मैसेज कर सकते हूँ ओके दोस्तो एही अपडेट सीगी तो आटे 10 मी अते 12 मी दे लई जए चैनल ते नमें हो ता सब्सक्राइब जुरूर कर लो दोस्तो बाके कुछ पुछना कमेंट करो बाके इंस्टाग्रादा लिंक हैगा डिस्क्रिप्शन चे ओके दोस्तो बाब बाई टाटा बाब